हेलो दोस्तों, मैं हूं prashant और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल examrays. आशा करता हूं आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत ही अच्छी हो गई होगी। दोस्तों आज का वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो पे मैं discuss करने वाला हूं NCL HEMM operator का सैंपल पेपर नंबर 4। इसके पहले मैंने सैंपल पेपर 1 से लेके सैंपल पेपर 3 तक की वीडियो चैनल पे अपलोड कर दी थी। यदि आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो प्लीज़ आप उस वीडियो को भी देखिए। यहाँ पे एक आई टैप आ रहा होगा, आप वहाँ पे क्लिक करके देख सकते हैं और लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दी है। दोस्तों इस सैंपल पेपर में मैंने जितने भी क्वेश्चन लिए हैं NCL के न्यू सिलेबस पर आधारित हैं और पूरे पूरे चांसेस बनते हैं कि एग्जाम पे इसी टाइप के क्वेश्चन पूछे जाए। सो प्लीज़ आप सभी लोग इस वीडियो को पूरा देखिएगा। दोस्तों आप सभी लोग से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी जरूर प्रेस करें ताकि जब भी मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं।
क्वेश्चन नंबर वन है, निम्न में से कौन वर्तमान में आंध्र प्रदेश राज्य के मुख्यमंत्री हैं? बताइए इसका राइट आंसर क्या रहेगा। बहुत ही इजी क्वेश्चन है और आप सभी लोग इस क्वेश्चन के आंसर को जानते होंगे। तो इसका राइट आंसर रहेगा वर्तमान में आंध्र प्रदेश राज्य के मुख्यमंत्री हैं V S Jaganmohan Reddy. Option number D इसका राइट आंसर रहेगा। दोस्तों आप सभी लोग से एक छोटा सा क्वेश्चन है, आप सभी लोग बताएंगे कि वर्तमान में आंध्र प्रदेश राज्य के राज्यपाल कौन है और वहाँ की राजधानी क्या है। इसका आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख के बताएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन पे आपको बताना है कि वर्तमान में डब्ल्यू एच ओ के कार्यकारी बोर्ड के अध्यक्ष कौन हैं। बताइए इसका राइट आंसर क्या रहेगा। तो इसका राइट आंसर रहेगा वर्तमान में डब्ल्यू एच ओ के कार्यकारी बोर्ड के अध्यक्ष हैं doctor Harshvardhan. Option number B इसका राइट आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इस क्वेश्चन पे आपको बताना है कि चंद्रयान टू मिशन किस व्हीकल द्वारा लॉन्च किया गया था। बताइए इसका राइट आंसर क्या रहेगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप सभी लोग इसे नोट कर लीजिएगा। तो इसका राइट आंसर रहेगा चंद्रयान मिशन टू जो है तो G S L V M K three द्वारा लॉन्च किया गया था। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने दुनिया का पहला तैरता हुआ परमाणु संयंत्र विकसित किया है? तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो सकता है। और इसका राइट आंसर रहेगा रूस देश ने दुनिया का पहला तैरता हुआ परमाणु संयंत्र विकसित किया है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर रहेगा। दोस्तों आप सभी लोग बताएंगे कि वर्तमान में रूस के राष्ट्रपति कौन है। इसका आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख के बताएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत और इजराइल ने मिलकर संयुक्त रूप से किस मिसाइल का निर्माण किया है? बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। इस क्वेश्चन को मैंने ऑलरेडी आपके साथ discuss किया हुआ है।
तो बताइए इसका राइट आंसर क्या रहेगा? तो इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए, बराक आठ जो है तो भारत और इजराइल ने मिलकर संयुक्त रूप से निर्मित किया है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत द्वारा स्वनिर्मित लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट का नाम क्या है? आपको बताना है कि भारत द्वारा स्वनिर्मित लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट का नाम क्या है। तो इसका राइट आंसर रहेगा तेजस जो है तो भारत द्वारा स्वनिर्मित लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट का नाम है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस शहर में निमाड़ी भाषा बोली जाती है? बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर रहेगा खरगोन, बड़वानी और खंडवा, यानी कि इन सभी शहरों पे निमाड़ी भाषा बोली जाती है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लता मंगेशकर सुप्रसिद्ध गायक मंगेशकर की पुत्री थी। आपको बताना है कि लता मंगेशकर किसकी पुत्री थी? तो इसका राइट आंसर रहेगा लता मंगेशकर जो है तो दीनानाथ मंगेशकर की पुत्री थी। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ज्योतिर्मय मठ की स्थापना किसने की थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइए इसका राइट आंसर क्या रहेगा? तो इसका राइट आंसर रहेगा ज्योतिर्मय मठ की स्थापना की थी जगतगुरु शंकराचार्य ने। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रचना के आधार पर वाक्य कितने प्रकार के होते हैं? बताइए इसका राइट आंसर क्या रहेगा? तो इसका राइट आंसर रहेगा रचना के आधार पर वाक्य जो होते हैं तो तीन प्रकार के होते हैं। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजा भोज हवाई अड्डा कहाँ स्थित है? बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर रहेगा राजा भोज हवाई अड्डा जो है तो भोपाल में स्थित है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रेल लिपि की खोज किसने की थी? बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? रिपीटेड क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन को मैंने आपके साथ discuss किया हुआ है। सो आई होप आप सभी लोग इस क्वेश्चन के आंसर को सही देंगे। तो इसका राइट राइट आंसर रहेगा ब्रेल लिपि की खोज किसने की थी? लुइस ब्रेल ने। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर रहा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैसूर का शहर किसे कहा जाता है? आपको बताना है कि मैसूर का शहर किसे कहा जाता है। तो इसका राइट आंसर रहेगा टीपू सुल्तान को मैसूर का शहर कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, त्रिपुरा की राजधानी क्या है? आपको बताना है कि त्रिपुरा की राजधानी क्या है। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। बहुत ईजी है और इसका राइट आंसर रहेगा त्रिपुरा की राजधानी है अगरतला। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर रहेगा। दोस्तों यहाँ पे त्रिपुरा आया है तो आप सभी लोग बताएंगे कि त्रिपुरा के वर्तमान में सीएम कौन है और वहाँ के गवर्नर कौन है। इसका आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख के बताएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय फल क्या है? तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। बहुत ईजी क्वेश्चन है।
तो इसका राइट आंसर रहेगा भारत का राष्ट्रीय फल जो है तो क्या है? आम है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो सकता है? तो इसका राइट आंसर रहेगा विश्व जनसंख्या दिवस जो है तो 11 जुलाई को मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाटो का मुख्यालय कहाँ स्थित है? बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर रहेगा नाटो का मुख्यालय जो है तो बेल्जियम में स्थित है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय सड़क अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? आपको बताना है कि केंद्रीय सड़क अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है। बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर रहेगा केंद्रीय सड़क अनुसंधान केंद्र जो है तो नई दिल्ली में स्थित है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना कब हुई थी? बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? इस क्वेश्चन के आंसर के लिए मैं आपको पाँच सेकंड की टाइम देता हूं, आप सब लोग सोचें और इसके आंसर को बताएं। तो इसका राइट आंसर रहेगा सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना हुई थी 21 दिसंबर 1911 को। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से इंदिरा गांधी के समाधि स्थल का नाम क्या है? आपको बताना है कि इंदिरा गांधी के समाधि स्थल का नाम क्या था। तो इसका राइट आंसर रहेगा इंदिरा गांधी के समाधि स्थल का नाम है शक्ति स्थल। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसे काला सीसा कहा जाता है? आपको बताना है कि काला सीसा किसे कहा जाता है। तो इसका राइट आंसर रहेगा ग्रेफाइट को काला सीसा कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तड़ित चालक के आविष्कारक कौन थे? आपको बताना है कि तड़ित चालक के आविष्कारक कौन थे। तो इसका राइट आंसर रहेगा तड़ित चालक के आविष्कारक थे Benjamin Franklin. Option number B इसका राइट आंसर रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्रीनगर किस नदी के किनारे बसा हुआ है? आपको बताना है कि श्रीनगर किस नदी के किनारे बसा हुआ है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइए इसका राइट आंसर क्या रहेगा। तो इसका राइट आंसर रहेगा जो श्रीनगर है झेलम नदी के किनारे बसा हुआ है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तालचेर एक प्रसिद्ध कोयला क्षेत्र है। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या रहेगा। तो इसका राइट आंसर रहेगा तालचेर जो है तो उड़ीसा का प्रसिद्ध कोयला क्षेत्र है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रिकेट माई स्टाइल पुस्तक के लेखक कौन है? आपको बताना है कि क्रिकेट माई स्टाइल पुस्तक के लेखक कौन है। तो इसका राइट आंसर रहेगा Sunil Gavaskar. Option number A इसका राइट आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन पे आपसे पूछा गया है कि दीन ए इलाही क्या है।
तो इसका राइट आंसर रहेगा दीन ए इलाही एक धार्मिक ग्रंथ है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमारे राष्ट्रीय चिन्ह में सत्यमेव जयते किस स्थान पर अंकित है? तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। इस क्वेश्चन के आंसर के लिए मैं आपको पाँच सेकंड की टाइमिंग देता हूं, आप सभी लोग सोचें और इसके आंसर को बताएं। तो इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, हमारे राष्ट्रीय चिन्ह में सत्यमेव जयते जो है तो सबसे नीचे लिखा रहता है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जहांगीर ने किस सिख गुरु को मौत की सजा सुनाई थी? बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। तो इसका राइट आंसर रहेगा जहांगीर ने गुरु अर्जुन देव को मौत की सजा सुनाई थी। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोशिका भित्ति बनी होती है। आपको बताना है कि कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है। तो इसका राइट आंसर रहेगा कोशिका भित्ति जो होती है तो सेलुलोज की बनी होती है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन मरणोपरांत भारत रत्न पाने वाले पहले व्यक्ति थे? तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। और इस क्वेश्चन के आंसर के लिए मैं आपको पाँच सेकंड देता हूँ, आप सभी लोग सोचें और इसके आंसर को बताएं। तो इसका राइट आंसर रहेगा मरणोपरांत भारत रत्न पाने वाले पहले व्यक्ति थे Lal Bahadur Shastri ji. Option number A इसका राइट आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सबसे छोटा महासागर है? आपको बताना है कि निम्न में से कौन सा महासागर सबसे छोटा है। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। तो इसका राइट आंसर रहेगा सबसे छोटे महासागर का नाम है आर्कटिक महासागर। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शनि ग्रह का सबसे बड़ा प्राकृतिक उपग्रह है। आपको बताना है कि शनि ग्रह का सबसे बड़ा प्राकृतिक उपग्रह क्या है। तो इसका राइट आंसर रहेगा शनि ग्रह का सबसे बड़ा प्राकृतिक उपग्रह है टाइटन। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फरक्का सिंचाई परियोजना किस राज्य से संबंधित है? बताइए इसका क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो इसका राइट आंसर रहेगा फरक्का सिंचाई परियोजना जो है तो पश्चिम बंगाल राज्य से संबंधित है। ऑप्शन नंबर बी इसका, सॉरी ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बरदोली सत्याग्रह किस से संबंधित है? आपको बताना है कि बरदोली सत्याग्रह किससे संबंधित है। तो इसका राइट आंसर रहेगा बरदोली सत्याग्रह जो है तो सरदार वल्लभ भाई पटेल से संबंधित है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एसिटिक अम्ल का व्यापारिक नाम क्या है? आपको बताना है कि एसिटिक अम्ल का व्यापारिक नाम क्या होता है। तो आप सभी लोग जानते होंगे कि एसिटिक अम्ल को विनेगर भी कहते हैं, यही इसका व्यापारिक नाम है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अफगानिस्तान के संसद को क्या कहा जाता है? आपको बताना है कि अफगानिस्तान के संसद को क्या कहा जाता है।
तो इसका राइट आंसर रहेगा अफगानिस्तान की संसद को कहा जाता है सोरा। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहेगा। ठीक है दोस्तों, आप सब लोग से एक छोटा सा क्वेश्चन है, आप सब लोग बताएंगे कि अफगानिस्तान की मुद्रा का नाम क्या है, यानी कि वहाँ की करेंसी क्या है। इसका आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख के बताएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। दोस्तों अब हिंदी के क्वेश्चन आ गए हैं, तो चलिए हिंदी के क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। हिंदी का पहला क्वेश्चन है, झांसी की रानी की रचनाकार है। आपको बताना है कि झांसी की रानी की रचना किसने की थी। तो इसका राइट आंसर रहेगा झांसी की रानी की रचना जो है तो किसने की थी? सुभद्रा कुमारी चौहान जी ने की थी। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कादम्बरी किसकी रचना है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन को मैंने आपके साथ कई बार discuss किया है। तो इसका राइट आंसर रहेगा कादम्बरी की रचना जो है तो बाणभट्ट जी ने किया था। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वीर रस का स्थायी भाव क्या है? बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो इसका राइट आंसर रहेगा वीर रस का स्थायी भाव क्या होता है? उत्साह होता है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दूध का दूध पानी का पानी होना क्या अर्थ है? तो इसका राइट आंसर रहेगा दूध का दूध पानी का पानी होना एक प्रसिद्ध मुहावरा है जिसका मतलब होता है सही न्याय करना। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन पे आपको बताना है कि निम्न में से कौन सा शब्द सही लिखा हुआ है। तो आप सभी लोग देखें और इसके आंसर को बताएं। तो इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए, निर्विघ्न को हमेशा इसी तरह से लिखा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सृजन शब्द का विलोम शब्द क्या होगा? आपको बताना है कि सृजन का विलोम क्या होगा। तो इसका राइट आंसर रहेगा सृजन का विलोम होगा नाश। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऐश्वर्य का पर्यायवाची क्या होगा? आपको बताना है कि ऐश्वर्य का पर्यायवाची क्या होगा। तो इसका राइट आंसर रहेगा ऐश्वर्य का पर्यायवाची होगा वैभव। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस मध्यकालीन संत ने बीजक की रचना की थी? तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसका राइट आंसर रहेगा बीजक की रचना की थी कबीरदास जी ने। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी भाषा की लिपि है। आपको बताना है कि हिंदी भाषा की लिपि क्या है। बहुत ही इजी क्वेश्चन है और इसका राइट आंसर रहेगा हिंदी भाषा की लिपि है देवनागरी लिपि। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, इंग्लिश के क्वेश्चन आ गए हैं तो चलिए इंग्लिश के क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। इंग्लिश का पहला क्वेश्चन है question number 46, his father dead cancer. तो बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो इसका राइट आंसर रहेगा, मैंने आपको बताया था किसी भी बीमारी से पहले हमेशा ऑफ का यूज किया जाता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर रहेगा। दोस्तों यहाँ पे प्रिंटिंग मिस्टेक हो गई है तो आप सभी लोग से सॉरी बोलना चाहूँगा। ठीक है, यहाँ पे कुछ नहीं रहेगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है she has been suffering fever for a week. तो बताइए यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा। तो इस क्वेश्चन के आंसर के लिए मैं आपको पाँच सेकंड की टाइमिंग देता हूँ, आप सभी लोग सोचें और इसके आंसर को बताएं। तो इसका राइट आंसर रहेगा she has been suffering from fever for a week. Option number C इसका राइट आंसर रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है America is biggest country in the world. तो बताइए यहाँ पे किस आर्टिकल का यूज होगा। तो इसका राइट आंसर रहेगा America is the biggest country in the world. Option number C इसका राइट आंसर रहेगा। और मैंने आपको बताया था सुपरलेटिव डिग्री के आगे हमेशा द का यूज किया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है selected word the correct spelling. आपको बताना है कि इन सभी चार ऑप्शन में से किसकी स्पेलिंग सही लिखी हुई है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं ऑप्शन नंबर ए और ऑप्शन नंबर बी इसके राइट आंसर रहेगा। यदि ग्रामर के नियम के हिसाब से चला जाए तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहेगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है मध्य प्रदेश में मैंगनीज का सबसे बड़ा स्रोत है। आपको बताना है कि मध्य प्रदेश में मैंगनीज का सबसे बड़ा स्रोत कौन सा है। तो इसका राइट आंसर रहेगा बालाघाट। बालाघाट में सर्वाधिक मैंगनीज होता है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहेगा। दोस्तों अब मैथ के क्वेश्चन आ गए हैं, तो चलिए मैथ के क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं।
300 मीटर के पुल को बनाने के लिए कितने खंभों की आवश्यकता होगी यदि प्रत्येक खंभों के बीच की दूरी 12.5 मीटर है। सपोज हमें एक पुल बनाना है जिसकी लंबाई क्वेश्चन पे कितनी बताई गई है, 300 मीटर है, ठीक है। यानी कि पुल की लंबाई कितनी है, 300 मीटर है। इस 300 मीटर के पुल को बनाने के लिए कितने खंभों की आवश्यकता होगी यदि प्रत्येक खंभों के बीच की दूरी कितनी है, 12.5 मीटर है। यानी कि इन दोनों खंभों के बीच की दूरी कितनी है, 12.5 मीटर है। तो क्वेश्चन पे हमें बताना है कि इस पुल को बनाने के लिए इस टाइप के कितने खंभे लगेंगे। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, चलिए इसे सॉल्व करते हैं। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, जो पुल की लंबाई दी गई है तो पुल की लंबाई कितनी है, 300 मीटर, ठीक है। अब इन दोनों खंभों के बीच की दूरी कितनी है, 12.5 मीटर। इन दोनों का आपस में भाग लगा के एक को जोड़ दिया जाता है। जब भी इस टाइप का क्वेश्चन आता है तो आपको सिर्फ एक बात का याद रखना पड़ेगा, यहाँ पे सिर्फ एक को जोड़ना पड़ेगा। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे इसे सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा तीन सौ बटे बारह दशमलव पाँच बटे एक। तो आप सभी लोग इसे सॉल्व करें, तो आप सभी लोग जब इसे सॉल्व करेंगे तो इतना आ जाएगा तीन हज़ार बटे एक सौ पच्चीस प्लस एक। हमने जो यहाँ पे दशमलव था, दशमलव की जगह हमने यहाँ पे क्या कर दिया, जीरो कर दिया। तो आप सभी लोग इसे काटे तो कितना आ जाएगा, पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, और यहाँ पे कितना आ जाएगा, पच्चीस एकम पच्चीस, पाँच बचा, पच्चीस दूनी पचास, और यहाँ पे कितना बचा, शून्य बचा। तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस और पाँच को बीस, चौबीस प्लस एक, तो यहाँ पे आ जाएगा चौबीस प्लस एक, तो कितना आ जाएगा आंसर, पच्चीस आ जाएगा। यानी कि तीन सौ मीटर के पुल को बनाने के लिए पच्चीस खंभों की आवश्यकता होगी। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। I hope आप सभी लोग इस क्वेश्चन को समझ गए होंगे। यदि आपको इस क्वेश्चन पे ज़रा सा भी डाउट है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक भाग के प्रश्न में एक विद्यार्थी ने छत्तीस के बदले तिरसठ को भाजक के रूप में ले लेता है तो उसका उत्तर चौबीस आता है, तो सही उत्तर कितना होना चाहिए हमें ज्ञात करना है। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, चलिए इसे सॉल्व करते हैं। तो मेरा आप सभी लोग से सबसे पहले क्वेश्चन यह है कि जिस संख्या में भाग दिया जाता है उसे क्या कहते हैं? तो आप सभी लोग का सीधा सा जवाब रहेगा, जिस संख्या में भाग दिया जाता है उसे कहते हैं भाज्य। ठीक है, तो हमने मान लिया कि भाज्य एक्स है। अब क्वेश्चन पे बोला है कि एक विद्यार्थी को छत्तीस से भाग देना चाहिए, लेकिन उसने गलती से किससे भाग दे दिया, तिरसठ से भाग दे दिया, तो उसका उत्तर कितना आता था, चौबीस आता था। यानी कि इस संख्या में उसको छत्तीस भाग देना चाहिए, लेकिन उसने किससे भाग दे दिया, तिरसठ से भाग दे दिया, तो उसका उत्तर कितना आ रहा था, चौबीस आ रहा था। तो हमें क्या करना है, सही आंसर का पता लगाना है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे सही उत्तर के लिए आप सभी लोग क्या करें, यहाँ पे तिर्यक गुणा करा दें, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, x बराबर तिरसठ इंटू चौबीस। ठीक है, इतना आ गया। अब इसके बाद क्या करना है, सही उत्तर के लिए हम क्या करेंगे, जो पहले वाली संख्या है मतलब छत्तीस है ना, यहाँ पे इस छत्तीस का यहाँ पे हम भाग लगा देंगे तो आंसर आ जाएगा। ठीक है, क्या करना है, यहाँ पे छत्तीस का भाग लगा देना है। तो आप सभी लोग इसे सॉल्व करें, तो हम यहाँ पे बारह से काटते हैं तो कितना आ जाएगा, बारह दूनी चौबीस, बारह तीन छत्तीस, और यहाँ पे कितना आ जाएगा तीन एकम तीन, और यहाँ पे कितना आ जाएगा इक्कीस। अब इक्कीस और दो का आपस में गुणा हो जाएगा तो कितना आ जाएगा, बयालीस आ जाएगा। यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहेगा। ठीक है, चलिए तो फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि चीनी की कीमत में दस प्रतिशत की कमी होती है तो ग्यारह सौ सोलह रुपये में एक गृहिणी छः दशमलव दो किलोग्राम चीनी अधिक खरीद सकती है, तो चीनी का प्रति किलोग्राम कितना नुकसान होगा हमें ज्ञात करना है। चलिए तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। दोस्तों यह क्वेश्चन एग्जाम पे काफ़ी बार पूछा गया है और बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो हम यहाँ पे कैसे इसे सॉल्व करेंगे आप सभी लोग ध्यान से देखिएगा। यहाँ पे क्या बोला है, ग्यारह सौ सोलह रुपये में छः दशमलव दो किलोग्राम चीनी अधिक खरीद सकती है यदि चीनी की कीमत में दस प्रतिशत की कमी आती है। तो सिंपली बस यहीं से क्वेश्चन को सॉल्व करना है। हम यहाँ पे क्या करेंगे, ग्यारह सौ सोलह में हम छः दशमलव दो किलोग्राम का भाग लगा देंगे और यहाँ पे कितने प्रतिशत की कमी हुई है, दस प्रतिशत की कमी हुई, तो यहाँ पे हमने दस का गुणा करा दिया। तो यदि हम दशमलव यहाँ पे हटाएंगे तो कितना आ जाएगा, ग्यारह सौ सोलह इंटू दस बटे बासठ इंटू दस। तो यहाँ पे से दस से दस कट गया तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, तो यहाँ पे आ जाएगा ग्यारह सौ सोलह बटे बासठ। यदि हम ग्यारह सौ सोलह में बासठ का भाग दे देंगे तो अठारह इसका राइट आंसर कहला जाएगा। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर रहा। चलिए तो फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुछ घोड़ों और उतनी ही संख्या में आदमी कहीं जा रहे हैं। आदमियों में आधे घोड़ों के स्वामी अपने घोड़े के पीठ पर सवार हैं और शेष घोड़ों को आगे से पकड़कर चल रहे हैं। यदि भूमि पर चलने वाले कदमों की संख्या एक्स हो तो उनमें कितने घोड़े हैं हमें ज्ञात करना है। तो सबसे पहले हमने मान लिया कि उसमें हमने मान लिया कि उसमें कितने घोड़े हैं, एक्स घोड़े हैं। तो हम यहाँ पे लिखेंगे, हमने घोड़े की संख्या को क्या माना है, घोड़े की संख्या को हमने माना है एक्स। ठीक है, इसी तरह हम यहाँ पे लिख देते हैं आदमियों की संख्या। तो हमने आदमियों की संख्या को भी हमने मान लिया है एक्स है। ठीक है, अब क्वेश्चन पे क्या बोला है, भूमि पर चलने वाले कदमों की संख्या। क्वेश्चन पे यह बोला ना, भूमि पर चलने वाले कदमों की संख्या। तो भूमि पर किसके किसके कदम रहेंगे, घोड़े के भी रहेंगे और आदमी के भी रहेंगे। तो हम यहाँ पे लिखेंगे घोड़ों के पैरों की संख्या संख्या प्लस आदमियों के पैरों की संख्या। टोटल मिला के क्वेश्चन पे कितने बताए गए हैं, सौ है। क्वेश्चन पे यही बोला है ना, भूमि पर चलने वाले कदमों की संख्या कितनी है, सौ है। यानी कि घोड़े के पैरों की संख्या और आदमी के पैरों की संख्या कितनी है, सौ है। तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, आप सभी लोग बताएं घोड़े के कितने पैर होते हैं। तो आप सभी लोग को जवाब रहेगा कि घोड़े के कितने पैर होते हैं, चार पैर होते हैं। ठीक है, और घोड़े की संख्या को हमने क्या माना था, एक्स मांगा, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, फोर एक्स। इसी प्रकार से आप सभी लोग बताएं आदमी के कितने पैर होते हैं, दो पैर होते हैं, तो हम यहाँ पे दो लिखेंगे। ठीक है, अब क्वेश्चन पे क्या बोला है, आदमियों में आधे घोड़े के स्वामी अपने पीठ पर सवार हैं और शेष घोड़े को आगे ले जा रहे हैं। तो यहाँ पे उसका आदमियों का आधा कितना हो जाएगा, आदमियों की संख्या को हमने क्या माना था, एक्स माना था, उसका आधा कितना होगा, एक्स बाई टू। ठीक है, I hope आप सभी लोग को इतनी इक्वेशन आप सभी लोग को समझ आ गई होगी। चलिए तो फिर इसे सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे कितना आ जाएगा,
Four x plus two into two into x बटे दो बराबर सौ। तो इसे हम सॉल्व करते हैं तो कितना आ जाएगा, दो से दो तो यहाँ पे कट जाएगा, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, फोर एक्स प्लस एक्स बराबर सौ। यदि हम फोर एक्स में एक्स को जोड़ देंगे तो कितना आ जाएगा, फाइव एक्स आ जाएगा। फाइव एक्स बराबर कितना आ गया, हंड्रेड आ गया। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, ट्वेंटी आ जाएगी। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहेगा। ठीक है, उनमें से कितने घोड़े हैं, बीस घोड़े हैं। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहा। चलिए तो फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक व्यक्ति ने दो वॉशिंग मशीन में से प्रत्येक को छः हज़ार रुपये में बेचा। इनमें से एक पर दस प्रतिशत का लाभ हुआ और दूसरे पर दस प्रतिशत की हानि हुई, तो पूरे सौदे में उसे क्या प्राप्त हुआ हमें ज्ञात करना है। दोस्तों इस टाइप के क्वेश्चन को मैंने ऑलरेडी आपके साथ discuss किया था। I hope आप सभी लोग से यह क्वेश्चन बनता होगा। चलिए तो फिर इसे सॉल्व करते हैं। दोस्तों जब भी इस टाइप का क्वेश्चन आता है तो आप सभी लोग एक बात याद रखिएगा, इस टाइप के क्वेश्चन पे हमेशा हानि होती है। ठीक है, जहाँ पे एक बार लाभ होता है और दूस-, दूसरी बार हानि होती है, यहाँ पे हमेशा हानि होती है। और उसके लिए एक फॉर्मूला रहता है, फॉर्मूला आप सब लोग याद कर लीजिएगा। तो फॉर्मूला क्या रहेगा, हानि प्रतिशत बराबर उभयनिष्ठ लाभ या हानि, उभयनिष्ठ लाभ या हानि और इसका हो, होल स्क्वायर रहता है। ठीक है, उभयनिष्ठ लाभ व हानि का होल स्क्वायर बटे सौ। ठीक है, I hope आप सभी लोग इतना समझ गए होंगे फॉर्मूले पे। तो आप सभी लोग सोच रहे होंगे यहाँ पे उभयनिष्ठ लाभ व हानि हम क्या लिखेंगे, तो यहाँ पे क्या है दस और यहाँ पे भी दस है, यानी कि दोनों की वैल्यू सेम है, इसलिए हमने यहाँ पे लिखा है उभयनिष्ठ लाभ व हानि। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, तो हम यहाँ पे लिखेंगे हानि प्रतिशत बराबर, तो हम दस का स्क्वायर करेंगे तो कितना आ जाएगा आप सभी लोग बताएंगे। तो आप सभी लोग का जवाब रहेगा दस का हम स्क्वायर करेंगे तो सौ आ जाएगा, और सौ में यदि हम सौ का भाग दे देंगे तो कितना आ जाएगा, एक आ जाएगा, यानी कि उसे एक प्रतिशत की हानि हुई। कौन से ऑप्शन पे दिया है, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहा। चलिए तो फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि दस आदमी साठ घरों को एक सौ बीस दिन में पेंट करें तो पाँच आदमी तीस घरों को कितने दिन में पेंट करेंगे। बहुत ही इजी क्वेश्चन है, I hope आप सभी लोगों से यह क्वेश्चन आता होगा। दोस्तों इस टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए मैंने आपको एक फॉर्मूला बताया था, बस उसी फॉर्मूले का यूज करके इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। तो फॉर्मूला मैंने आपको क्या बताया था, एम इंटू डी बटे डब्लू। आप सब लोग सोच रहे होंगे यहाँ पे एम डी और डब्लू का मतलब क्या होता है। तो एम का मतलब क्या होता है, मैन या फिर ह्यूमन भी हो सकता है,
यदि यहाँ पे पूछ लेता दस महिलाएं तो यहाँ पे वुमेन हो जाता है, ठीक है। तो एम का मतलब क्या होगा, मैन या वुमेन। डी का मतलब क्या होगा, डेज यानी कि दिन, और डब्ल्यू का मतलब क्या होगा, वर्क, वर्क का मतलब क्या होगा, काम, ठीक है। तो बस इसी सीक्वेंस पे अपने को सॉल्व करना है। तो क्वेश्चन पे क्या बोला है, दस आदमी साठ घरों को एक सौ बीस दिन में पेंट करना है। तो यदि हम यहाँ पे एम लिख दिए, डेज कितने हैं, एक सौ बीस दिन है, और यहाँ पे कितने घर को पूरा कर रहा है यानी कि काम कितना है, साठ है, तो हमने यहाँ पे लिख दिया साठ। अब उसी सीक्वेंस पे क्वेश्चन पे क्या बोला है, पांच आदमी तीस घर को कितने दिन में पेंट करेंगे, यानी हमें कि यहाँ पे दिनों की संख्या को ज्ञात करना है। तो हमने मान लिया कि एक्स दिन में पूरा करेंगे, तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, पाँच इंटू कितने दिन को माना हमने, एक्स दिन हमने माना है, और कितने घर को पूरा करना है, तीस घर को पेंट करना है। तो आप सभी लोग बताएं इसे कैसे सॉल्व करेंगे। अब बस आपको सिंपली यहाँ पे इसे सॉल्व कर देना है। तो हम यहाँ क्या लिखेंगे, तीस एकम तीस, तीस दूनी साठ, और यहाँ पे कितना आ जाएगा, दो एकम दो और दो पंचे दस। पाँच से पाँच यहाँ पे कट गया, तो यहाँ पे एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, एक्स की वैल्यू यहाँ पे आ गई एक सौ बीस दिन, यानी कि पांच आदमी तीस घर को एक सौ बीस दिन में पूरा करेंगे। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। चलिए तो फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्थान ए पर एक सिपाही खड़ा था, उससे 500 मीटर की दूरी पर स्थान बी पर एक चोर उसे देखता है और आगे की तरफ 15 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से भागता है। उसी क्षण एक सिपाही 20 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से पीछा करता है। तो बताइए चोर को वह सिपाही कितने समय में पकड़ लेगा। बहुत ही इजी क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन पे हमें क्या ज्ञात करना है, समय को ज्ञात करना है। तो आप सभी लोग बताएं समय का फॉर्मूला क्या होता है। तो आप सभी लोग का सीधा सा जवाब रहेगा, समय का फॉर्मूला रहता है दूरी बटे चाल। तो आप सभी लोग सोच रहे होंगे यहाँ पे दूरी कितनी है, तो यहाँ पे क्या बोला है, 500 मीटर की दूरी पर स्थान बी पर एक चोर उसे देखता है। तो यहाँ पे दूरी कितनी आ गई, 500 मीटर, और यहाँ पे चाल कितनी कितनी हो गई, तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, जो भी बड़ी चाल है, तो यहाँ पे बड़ी चाल कितनी है, सिपाही की चाल है, तो हम यहाँ पे लिखेंगे सिपाही की चाल माइनस चोर की चाल, ठीक है। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे हम, सिपाही की चाल माइनस चोर की चाल। तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, समय बराबर, समय बराबर कितना आ जाएगा, 500 मीटर बटे सिपाही की चाल कितनी थी, 20 थी, और चोर की चाल कितनी है, 15 किलोमीटर प्रति घंटा है। यदि हम इन दोनों की चाल को आपस में घटा देते हैं तो कितने आ जाता है, 500 मीटर बटे पाँच।
दोस्तों आप सब लोग देखेंगे यहाँ पे सब कुछ किलोमीटर प्रति घंटे पे है, ठीक है। यहाँ पे 15 किलोमीटर प्रति घंटे पे है, 20 किलोमीटर प्रति घंटे पे, लेकिन यहाँ पे 500 मीटर दिया गए हैं। तो हम क्या करते हैं, जो 500 मीटर है इसको हम किलोमीटर में कन्वर्ट कर लेते हैं। जब हम इसे किलोमीटर में कन्वर्ट करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा समय बराबर zero point five double zero kilometre बटे पाँच। दोस्तों हम क्या करते हैं, अब दशमलव को हटा देते हैं तो कितना आ जाएगा, पाँच सौ बटे पाँच इंटू एक हज़ार आ जाएगा, ठीक है। दशमलव के बाद कितने जीरो हैं, कितने अंक है, तीन अंक है, तो यहाँ पे एक हज़ार आ जाएगा। तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा सौ। अब दो जीरो से दो जीरो यहाँ पे काट देते हैं, दो जीरो से दो जीरो यहाँ पे काट देते हैं, तो समय कितना आ गया, एक बटे दस। तो यहाँ पे समय कितना आ गया, समय आ गया एक बटे दस यानी कि जीरो पॉइंट वन घंटा। कौन से ऑप्शन पे है, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहेगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक रुपये पचास पैसे तथा पच्चीस पैसे के तीन सौ अठहत्तर सिक्कों का मूल्य क्रमशः तेरह अनुपात ग्यारह अनुपात सात है। इनमें से पचास पैसे के कितने सिक्के हैं हमें ज्ञात करना है। चलिए तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे मान लेते हैं, हम यहाँ पे लिखेंगे माना एक रुपये पचास पैसे तथा पच्चीस पैसे के सिक्कों का मूल्य का मूल्य क्रमशः कितना कितना है, तेरह एक्स, ग्यारह एक्स और सात एक्स है, ठीक है ना। अनुपात तो यही दिया है ना, तेरह, ग्यारह और सात है। तो हमने मान लिया कि एक रुपये के सिक्कों का मूल्य कितना है, तेरह एक्स है, पचास पैसे के सिक्कों का मूल्य कितना है, सात एक्स है, और पच्चीस पैसे के सिक्कों का मूल्य है सात एक्स है। I hope आप सभी लोग इतना समझ गए होंगे। अब हम क्या करते हैं, एक रुपये पचास पैसे तथा पच्चीस पैसे के सिक्कों की संख्या को ज्ञात करते हैं। तो हम यहाँ पे लिखेंगे, हम यहाँ पे लिखेंगे एक रुपये के सिक्कों की संख्या। दोस्तों अभी हमने जो निकाला था वह सिक्कों का मूल्य था, लेकिन हम यहाँ पे क्या निकाल रहे हैं, सिक्कों की संख्या निकाल रहे हैं। तो एक रुपये के सिक्कों की संख्या कितनी आ जाएगी, तेरह एक्स आ जाएगी, क्योंकि एक रुपये जो है तो रुपये में कन्वर्ट है, इसलिए कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, एक रुपये के सिक्कों की संख्या कितनी हो गई, तेरह एक्स हो गई। अब यहाँ पे हम पचास पैसे के सिक्कों की संख्या कितनी आ जाएगी, आप सभी लोग बताएं। पचास पैसे के सिक्कों की संख्या। तो आप सभी लोग बताएंगे कि पचास पैसे के सिक्कों की संख्या कितनी आ जाएगी। तो आप सभी लोग सबसे पहले ये बताएं कि जैसे यहाँ पे हमने यहाँ पे लिख दिया पचास पैसा और यहाँ पे हम लिख दिया एक रुपये। आप सभी लोग को बताना है कि पचास पैसे में किस संख्या का गुणा कराया जाए कि वह एक रुपये बन जाए। एक रुपये यानी कि सौ पैसा, ठीक है। तो आप सभी लोग का सीधा सा जवाब रहेगा, यदि हम पचास पैसे में दो का गुणा करा देते हैं तो एक रुपये में कन्वर्ट हो जाता है। तो अभी हमने निकाला था पचास पैसे के सिक्कों का मूल्य कितना था, ग्यारह एक्स था। यदि हम इसमें दो का गुणा करा देंगे तो यह रुपये में कन्वर्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, बाईस एक्स आ जाएगा। इसी टाइप से पच्चीस पैसे के सिक्कों की संख्या, पच्चीस पैसे के सिक्कों की संख्या कितनी आ जाएगी, पच्चीस पैसे के सिक्कों का मूल्य कितना था, सेवन एक्स था, ठीक है। तो, तो अब आप सभी लोग फिर से बताएंगे, जैसे यहाँ पे हमने लिख दिया पच्चीस पैसा और इसे हमें रुपए में कन्वर्ट करना है, तो हम पच्चीस पैसे में किस संख्या का गुणा कराएं कि यह एक रुपये बन जाए। तो आप सभी लोग का सीधा सा जवाब रहेगा, यदि हम पच्चीस पैसे में चार का गुणा करा देते हैं तो वह एक रुपये में कन्वर्ट हो जाता है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, सात इंटू सात एक्स इंटू चार, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, अट्ठाईस एक्स, ठीक है। तो एक रुपये के सिक्कों की संख्या कितनी आ गई, तेरह एक्स आ गई। पचास पैसे के सिक्कों की संख्या कितनी आ गई, बाईस एक्स आ गई। और पच्चीस पैसे के सिक्कों की संख्या कितनी आ गई, अट्ठाईस एक्स आ गई। अब क्वेश्चन पे इन सब इन सिक्कों की वैल्यू कितनी बताई गई है, तीन सौ अठहत्तर। तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, तेरह एक्स प्लस बाईस एक्स और यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, अट्ठाईस एक्स बराबर तीन सौ अठहत्तर। आप सभी लोग सोच रहे होंगे यहाँ पे तेरह, बाईस और अट्ठाईस कैसे लिखा, तो हमने बताया था एक रुपये के सिक्कों की संख्या है या पचास पैसों के सिक्कों की संख्या है, और जो ये है तो पच्चीस पैसों के सिक्कों की संख्या है। और क्वेश्चन पे इन सभी की वैल्यू कितनी बताई गई है, तीन सौ अठहत्तर बताई गई है। तो आप सभी लोग इन्हें जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, साठ एक्स बराबर तीन सौ अठहत्तर। तो आप सभी लोग बताएं एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी तीन सौ अठहत्तर बटे तिरसठ। तो तीन सौ अठहत्तर में यदि हम जब हम तिरसठ का भाग दे देते हैं तो कितना आ जाता है, छः आ जाता है। आप सब लोग इसे भाग दे दीजिएगा तो x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, x की वैल्यू आ जाएगी छः। क्वेश्चन पे हमें क्या बोला है, पचास पैसे के सिक्कों की संख्या ज्ञात करना है। और बताया था क्वेश्चन पे मैंने क्या बताया था, पचास पैसे के सिक्कों की संख्या कितनी थी, पचास पैसे के सिक्कों की संख्या, पचास पैसे के सिक्कों की संख्या मैंने आपको बताया था बाईस एक्स थी।
ठीक है ना। तो बाईस इंटू छः, बाईस में यदि हम छः का गुणा करा देते हैं तो कितना आ जाता है, एक सौ बत्तीस आ जाता है। कौन से ऑप्शन पे है, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहेगा। चलिए तो फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी टंकी को एक विद्युत पंप तीन घंटे में भर सकता है, परंतु टंकी में छेद होने के कारण इसे भरने में साढ़े तीन घंटे लगते हैं। तो बताइए भरी टंकी का सारा जल इस छेद से निकलने में कितना समय लगेगा। चलिए तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे साढ़े तीन घंटे लिखा हुआ है तो साढ़े तीन घंटे को हम किस टाइप से लिख सकते हैं। जैसे यहाँ पे साढ़े तीन घंटे लिखे हैं, साढ़े तीन घंटे को हम किस किस टाइप से लिख सकते हैं। तो साढ़े तीन घंटे को हम लिख सकते हैं तीन सही एक बटे दो, और तीन सही एक बटे दो को हम क्या लिखेंगे, सात बटे दो घंटे। ठीक है, आई होप आप सभी लोग इतना समझ गए होंगे। अब हम यहाँ पे कैसे इसे सॉल्व करेंगे, ध्यान से देखिएगा। पंप द्वारा, पंप द्वारा एक घंटे में भरा गया भाग, हमने यहाँ पे क्या लिखा है, पंप द्वारा एक घंटे में भरा गया भाग। एक घंटे में कितना पानी भरा जाता है, यहाँ पे टोटल कितना घंटे में भर रहा है, तीन घंटे में भर रहा है। तो एक घंटे में कितना भरेगा, एक बटे तीन भाग। ठीक है, अब इसी टाइप से हम क्या लिखेंगे, पंप प्लस छेद होने के कारण एक घंटे में भरा गया भाग। तो पंप प्लस छेद होने के कारण एक घंटे में भरा गया भाग कितना होगा, साढ़े तीन घंटे लगता है। और साढ़े तीन घंटे को हम क्या लिख सकते थे, अभी हमने बताया था सात बटे दो लिख सकते हैं। ठीक है, तो इसका अपोजिट आएगा तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, दो बटे सात भाग। आई होप आप सभी लोग इतना समझ गए होंगे। अब हम यहाँ पे लिखेंगे कि छेद होने के कारण, छेद होने के कारण निकासी भाग, यानी कि हमने यहाँ पे क्या लिख दिया, छेद होने के कारण एक घंटे में टंकी से कितना पानी निकल जाता है। तो इसे कैसे निकालेंगे, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, एक बटे तीन माइनस दो बटे सात कर देंगे, क्योंकि हमने, क्योंकि एक घंटे में कितना पानी भर रही है विद्युत पंप, एक बटे तीन भर रही थी, और टंकी में छेद होने के कारण कितना समय लग रहा था, दो बटे सात लग रहा था, अभी मैंने निकाल के बताया था। तो यदि हम इसका एलसीएम लेंगे तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, इक्कीस आ जाएगा, और यहाँ पे कितना आ जाएगा, सात आ जाएगा, यहाँ पे कितना आ जाएगा, छः आ जाएगा, यानी कि एक बटे इक्कीस आ जाएगा। ठीक है, छेद होने के कारण निकासी भाग कितना आ जाएगा, एक बटे इक्कीस आ जाएगा।
तो अभी हमने निकाला था टंकी में छेद होने के कारण एक घंटे का निकासी कार्य। तो निकासी कार्य कितना आया था, निकासी कार्य या भाग भी लिख सकते हैं। तो कितना आ गया था, एक बटे इक्कीस आया था, इतना ही आया था ना, एक बटे इक्कीस आया था। तो हमें बताना है भारी टंकी का सारा जल छेद से निकलने में कितना समय लेगा। आप सभी लोग बताएं, कार्य और समय एक दूसरे के अपोजिट होते हैं ना, तो यहाँ पे कार्य आया है एक बटे इक्कीस, तो समय कितना आ जाएगा, समय आ जाएगा इक्कीस घंटे आ जाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पे हम लिखेंगे भरी टंकी का सारा जल छेद द्वारा निकलने में इक्कीस घंटे का समय लगेगा। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर रहेगा। I hope आप सभी लोग इस क्वेश्चन को अच्छी तरह समझ गए होंगे। यदि आपको इस क्वेश्चन पे ज़रा सा भी डाउट है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। चलिए तो फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साधारण ब्याज की किस वार्षिक दर पर किसी धन का दस वर्षों का ब्याज दो बटे पाँच होगा। तो सबसे पहले हम यहाँ पे क्या लिखते हैं, हमने मान लिया कि वह मूलधन एक्स है। ठीक है, तो ब्याज कितनी हो जाएगी, तो ब्याज हो जाएगी दो बटे पाँच एक्स हो जाएगी। क्वेश्चन पे तो यही बोला गया है कि जो मूलधन है ब्याज का दो बटे पाँच गुना है। तो हमें यहाँ पे क्या ज्ञात करना है, हमें यहाँ पे दर को ज्ञात करना है और समय तो यहाँ पे दिया ही है। समय कितना दिया है, दस वर्ष दिया है। आप सभी लोग बताएं दर का फॉर्मूला क्या होता है, तो आप सभी लोग बताएंगे कि दर का फॉर्मूला होता है ब्याज इंटू सौ बटे मूलधन इंटू समय, यही होता है ना। तो बस इसी फॉर्मूले में आप सब लोग वैल्यू रख दीजिए, आंसर आ जाएगा। तो ब्याज कितनी है, ब्याज है दो बटे पाँच एक्स इंटू सौ बटे मूलधन कितना था, एक्स था, और समय कितना था, समय था दस वर्ष था। तो एक जीरो से एक जीरो यहाँ पे एक कट गया, एक्स से एक्स ये कट गया, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा दो बटे पाँच इंटू दस और यहाँ पे एक रहेगा। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस, और दो और दो का आपस में गुणा हो जाएगा तो कितना आ जाएगा चार, यानी कि दर कितनी आ जाएगी, दर आ जाएगी चार प्रतिशत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक आयत का क्षेत्रफल दो सौ बावन वर्ग सेंटीमीटर है, इसकी लंबाई व चौड़ाई का अनुपात कितना है, नौ अनुपात सात है, तो इसकी परिमिति कितनी होगी हमें ज्ञात करना है। तो चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। हमने मान लिया कि माना आयत की लंबाई कितनी है, नौ एक्स है और चौड़ाई कितनी है, सात एक्स है। आप सभी लोग आयत का क्षेत्रफल बताएं, आयत का क्षेत्रफल, तो आयत का क्षेत्रफल क्या होता है, लंबाई इंटू चौड़ाई होता है। तो लंबाई यहाँ पे कितनी है, नौ एक्स है और चौड़ाई कितनी है, सात एक्स है। और आयत का क्षेत्रफल क्वेश्चन पे कितना दिया गया है, दो सौ बावन सेंटीमीटर। तो नौ और सात का आपस में गुणा करा देंगे तो कितना आ जाएगा, नौ सात तिरसठ एक्स स्क्वायर, और यहाँ पे कितना रहेगा, दो सौ बावन तो रहेगा ही। तो आप सभी लोग दो सौ बावन में जब तिरसठ का भाग देंगे तो कितना आ जाएगा, तो जब आप दो सौ बावन में तिरसठ का भाग दे देंगे तो कितना आएगा, आप सभी लोग बताएं।
तो जब आप दो सौ बावन में तिरसठ का भाग देंगे तो चार आ जाएगा और यहाँ पे एक्स स्क्वायर रहेगा। तो x बराबर अंडर रूट चार, तो x बराबर कितना आ जाएगा, दो आ जाएगी। तो x की वैल्यू कितनी आ गई, दो आ गई। तो आप सभी लोग बताएं आयत की लंबाई कितनी हो जाएगी, आयत की लंबाई हो जाएगी नौ इंटू दो बराबर अठारह और चौड़ाई कितनी आ जाएगी, चौड़ाई आ जाएगी सात इंटू दो बराबर चौदह। ठीक है, आयत की लंबाई कितनी आ गई, अठारह सेंटीमीटर और चौड़ाई आ जाएगी चौदह सेंटीमीटर आ जाएगी। अब हमें क्या करना है, आयत की परिमिति यानी कि परिमाप निकालना है। तो आप सभी लोग बताएं आयत का परिमाप क्या होता है। तो आयत का परिमाप होता है दो दो इंटू लंबाई धन चौड़ाई होता है, यही होता है ना, आयत का परिमाप बराबर दो इंटू लंबाई धन चौड़ाई। तो यहाँ पे हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, दो इंटू लंबाई कितनी है अठारह और चौड़ाई कितनी है चौदह है। तो आप सब लोग इन्हें जोड़ दीजिए तो कितना आ जाएगा अठारह और चौदह को आपस में जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा बत्तीस आ जाएगा। तो यहाँ पे लिखेंगे आयत का परिमाप, आयत का परिमाप बराबर दो इंटू अठारह और चौदह को आपस में जोड़ेंगे तो कितना आ गया था, बत्तीस आ गया था। और दो में यदि बत्तीस का गुणा कराएंगे तो कितना आ जाएगा, चौंसठ आ जाएगा। यानी कि जो आयत की परिमिति है कितनी है, चौंसठ सेंटीमीटर है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन पे बताना है कि टेन पैंतालीस अंश का मान कितना होता है। आप सभी लोग सोचें और इसके आंसर को बताएं। तो बहुत ही ईजी है, टेन पैंतालीस अंश का मान होता है एक के बराबर। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहेगा। यदि मैं यहाँ पे पूछ लेता टेन सिक्सटी की वैल्यू कितनी होती है, तो इसका आंसर आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में लिख के बताएंगे। चलिए तो फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दस मिलियन किसके बराबर होता है। बताइए इसका राइट आंसर क्या हो सकता है। मैंने आपको बताया था दस लाख किसके बराबर होता है, दस लाख होता है एक मिलियन के बराबर। ठीक है, उसी टाइप से एक दस मिलियन किसके बराबर होगा, एक करोड़ के बराबर होगा। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर रहेगा। चलिए तो फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी चतुर्भुज के चारों कोणों का योग कितना होता है। आप सभी लोग सोचें और इसके आंसर को बताएं। तो बहुत ही सिंपल है, किसी चतुर्भुज के चारों कोणों का योग होता है तीन सौ साठ अंश। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहेगा। दोस्तों आप सभी लोग बताएंगे कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना होता है। इसका आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख के बताएंगे। चलिए तो फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अरुण और दीपक की वर्तमान आयु में चौदह वर्ष का अंतर है। सात वर्ष पहले इनकी आयु का अनुपात कितना था, पाँच अनुपात सात था। तो दीपक की वर्तमान आयु क्या होगी हमें ज्ञात करना है। चलिए तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो हम यहाँ पे लिखेंगे माना
सात वर्ष पहले हमने मान लिया कि सात वर्ष पहले अरुण की आयु क्या रही होगी, सात वर्ष पहले अरुण की आयु रही होगी फाइव एक्स। ठीक है, हमने मान लिया कि सात वर्ष पहले अरुण की आयु रही होगी फाइव एक्स। ठीक है, और दीपक की आयु क्या रही होगी, सात वर्ष पहले दीपक की आयु रही होगी सेवन एक्स। दोस्तों यहाँ पे सात वर्ष पहले की बात हो रही है, ठीक है, सात वर्ष पहले की बात हो रही है। तो आप सभी लोग बताएं वर्तमान में इसकी इनकी आयु क्या होगी। तो इनकी वर्तमान में आयु होगी, अरुण की क्या होगी, अरुण की होगी फाइव एक्स प्लस सेवन और दीपक की होगी seven x plus seven. I hope आप सभी लोग समझ गए होंगे। यहाँ पे क्वेश्चन पे क्या बोला था, सात वर्ष पहले इनकी आयु का अनुपात कितना था, पाँच अनुपात सात था। तो सबसे पहले हमने मान लिया कि माना सात वर्ष पहले अरुण की आयु रही होगी फाइव एक्स और दीपक की आयु रही होगी सेवन एक्स। ठीक है, ये सात वर्ष पहले की बात हुई है, तो वर्तमान में कितनी होगी। यदि हम सात वर्ष पहले की आयु में सात को जोड़ देते हैं तो वर्तमान आयु प्राप्त हो जाती है। तो अरुण की वर्तमान आयु क्या होगी, फाइव एक्स प्लस सेवन और दीपक की वर्तमान आयु होगी सेवन एक्स प्लस सेवन। अब क्वेश्चन पे क्या बोला है, अरुण और दीपक के वर्तमान आयु में चौदह का अंतर है, यानी कि इन दोनों की आयु में चौदह का अंतर है। तो हम क्या करते हैं, दीपक की आयु से अरुण की आयु को घटा देते हैं। ठीक है, तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, दीपक की वर्तमान आयु, दीपक की वर्तमान आयु माइनस अरुण की वर्तमान आयु, इनमें कितने का अंतर है, चौदह का अंतर है। तो दीपक की वर्तमान आयु क्या थी, सेवन एक्स प्लस सेवन, यहाँ पे माइनस लगा हुआ है, और अरुण, अरुण की वर्तमान आयु क्या थी, फाइव एक्स प्लस सेवन, और यहाँ पे चौदह तो लिखा ही है। तो यहाँ पे कितना आ जाएगा आप सभी लोग बताएं, तो यहाँ पे आ जाएगा seven x plus seven minus five x plus five x minus seven बराबर चौदह। ठीक है, तो इसमें जब इसे सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा टू एक्स बराबर चौदह। ठीक है, जो सात सात है तो कैंसिल हो जाएंगे, तो यहाँ पे आ जाएगा एक्स बराबर सात। ठीक है, यहाँ पे एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, सात आ गई। और हमें क्वेश्चन पे क्या बोला है, दीपक की वर्तमान आयु क्या होगी। तो हम यहाँ पे लिखेंगे दीपक की वर्तमान आयु। दीपक की वर्तमान आयु को हमने क्या माना था, दीपक की वर्तमान आयु को हमने माना था सेवन एक्स प्लस सेवन। ठीक है, और एक्स की वैल्यू यहाँ से हमें पता है, तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, seven into seven plus seven. तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, सात सतन्य उनचास प्लस सात, तो उनचास में सात को हम जब जोड़ देते हैं तो कितना आएगा आप सभी लोग बताएं, तो सात में जब हम उनचास को जोड़ते हैं तो यहाँ पे आ जाता है छप्पन वर्ष। कौन से ऑप्शन पे है? ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर रहेगा, यानी कि दीपक की वर्तमान आयु है छप्पन वर्ष। चलिए तो फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। दोस्तों अब रीजनिंग के क्वेश्चन आ गए हैं, तो चलिए रीजनिंग के क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। तो रीजनिंग का पहला क्वेश्चन है, यदि वायु को हरा, हरा को नीला कहा जाता है, नीले को आकाश और आकाश को पीला कहा जाता है, पीले को जल और जल को गुलाबी कहा जाता है, तो आकाश का रंग क्या होगा? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो सकता है। आप सभी लोग इसके आंसर को सोचें और इसके आंसर को बताएं। आप सब लोग जानते होंगे कि आकाश का रंग कैसा रहता है, नीला रहता है, और नीले को क्वेश्चन पे क्या बताया गया है, आकाश बताया गया है, इसलिए इसका राइट आंसर क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर बी। चलिए तो फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंग्रेजी वर्णमाला के अक्षर श्रृंखला ए से जेड में कौन सा अक्षर आपके बाएं से तेरहवें के दाएं से सातवां है? ठीक है, मैंने यहाँ पे पॉइंट किया है बाएं से तेरहवें, ठीक है, तेरहवें के दाएं से सातवां है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, तेरह प्लस सात, ठीक है, यहाँ पे तेरह बोला है और यहाँ पे सात बोला है, ठीक है, यहाँ पे हम लिख दिए बाएं प्लस दाएं, यही क्वेश्चन पे बोला है ना, तो बोला है कि बाएं से तेरहवें और दाएं से सातवां, तो हम इनको आपस में जोड़ देते हैं तो कितना आता है, बीस आता है। आप सभी लोग बताएं अल्फ़ाबेट पे बीसवें नंबर पे कौन सा अक्षर आता है, तो आप सभी लोग का जवाब रहेगा बीसवें अक्षर पे आता है टी। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर था। चलिए तो फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक्स वाई की बहन है, वाई जेड की पत्नी है, डब्ल्यू जेड का भाई है, तो डब्ल्यू का एक्स से क्या संबंध है? आप सब लोग इसके आंसर को सोचें और इसके आंसर को बताएं। तो दोस्तों यहाँ पे मैं आप सभी लोग को इसका आंसर बता देता हूँ। इसका राइट आंसर रहेगा जीजा, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहेगा, यानी कि डब्ल्यू का एक्स से संबंध रहेगा जीजा का। दोस्तों आप सभी लोग इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लीजिएगा। चलिए तो फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन पे बोला गया है कि दी गई श्रृंखला का अगला पद क्या होगा। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे सीरीज क्या दी है, आठ सौ आठ, चार सौ और यहाँ पे कितना है एक सौ छियानबे है। हमें बताना है कि इसका अगला पद क्या होगा। तो चलिए इसे सॉल्व करते हैं। यदि हम आठ सौ आठ में दो का भाग दे देते हैं तो कितना आएगा, आप सभी लोग बताएं। यदि हम आठ सौ आठ में दो का भाग दे देंगे तो कितना आ जाएगा, चार सौ चार। और यदि हम चार को घटा देते हैं तो कितना आएगा, चार सौ आ जाएगा। ठीक है, सेम सीक्वेंस पे यदि हम चार सौ में दो का भाग लगा देते हैं तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, दो सौ आ जाएगा। और दो सौ में यदि हम चार को घटा देते हैं तो कितना आ जाएगा, एक सौ छियानवे आ जाएगा। सेम सीक्वेंस पे यदि हम एक सौ छियानवे में दो का भाग लगाएंगे तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा अंठानवे, और अंठानवे में यदि हम चार को घटा देंगे तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, चौरानवे। इसलिए ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर रहेगा। चलिए तो फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि किसी संकेतिक भाषा में एस ई एन डी एल को क्या लिखा जाता है, M F Q I X लिखा जाए तो प्रिंट को क्या लिखा जाएगा। तो चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। आप सभी लोग इस क्वेश्चन को ध्यान से समझिएगा, मैं आप सभी लोग को हिंट बता दूंगा, आप सभी लोग उसी हिंट के माध्यम से इसे सॉल्व कर लीजिएगा। यहाँ पे क्या बोला है, सैंडल को क्या लिखा जाता है, यहाँ पे क्या है S E N D L, ठीक है, सैंडल है, इसको क्या लिखा जाता है, M F Q I X लिखा जाता है। ठीक है, तो आप सभी लोग दिमाग लगाएं यहाँ पे क्या सीक्वेंस हो सकते हैं। तो एल के बाद क्या आता है, एल के बाद आता है एम आता है। ठीक है, यहाँ में यानी कि कितने का डिफरेंस है, यहाँ पे एक का डिफरेंस है, प्लस एक का, और यहाँ पे कितना आ जाएगा, डी के बाद क्या आता है, एफ आता है, कितने का डिफरेंस है, दो का डिफरेंस है। डी के बाद ई आता है और ई के बाद एफ आता है, तो यहाँ पे कितने का डिफरेंस हो गया, दो का हो गया। एन के बाद क्यू, क्यू तक कितने का डिफरेंस हो गया, तीन का हो गया। इसी टाइप से ई से लेके आई तक कितने का डिफरेंस हो गया, चार का हो गया, और एस से लेके एक्स तक कितने का डिफरेंस हो जाएगा, प्लस फाइव का हो जाएगा। ठीक है, यानी कि सीक्वेंस क्या मिल रहा है, एक दो तीन चार पाँच।
तो इसी सीक्वेंस पे प्रिंट को लिखा जाएगा। मैंने आपको क्या बताया था, टी पे किसको जोड़ना है, प्लस वन को जोड़ेंगे, तो टी में प्लस वन को जोड़ेंगे तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, यू आ जाएगा। उसी टाइप से एन पे किसको जोड़ेंगे, प्लस टू को जोड़ेंगे तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, क्यू आ जाएगा। इसी टाइप पे प्लस आई में क्या जोड़ेंगे, प्लस थ्री को जोड़ेंगे तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, एल आ जाएगा। इसी प्रकार आर पे किसको जोड़ेंगे, प्लस फोर को जोड़ेंगे तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा भी आ जाएगा। और इसी प्रकार पी पे किसको जोड़ेंगे, प्लस फाइव को जोड़ेंगे तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा यू। ठीक है, तो आंसर क्या रहेगा, यू की एल भी यू. ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। I hope आप सब लोग इस क्वेश्चन को अच्छी तरह समझ गए होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओम किसकी इकाई है। आपको बताना है कि ओम किसकी इकाई है। तो इसका राइट आंसर रहेगा ओम जो है तो किसकी इकाई है, विद्युत प्रतिरोध की है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर रहा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब ब्रेक लगाया जाता है तो गतिज ऊर्जा बदलती है। तो बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। दोस्तों अब एलिमेंट्री नॉलेज के क्वेश्चन आ गए हैं जिन पे डीजल इंजन व पेट्रोल इंजन से संबंधित cooling system, braking system, suspension तथा क्लच से रिलेटेड कई सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो चलिए इन सभी क्वेश्चन को discuss करते हैं। क्वेश्चन नंबर 72 है, आपको बताना है कि जब ब्रेक लगाया जाता है तो गतिज ऊर्जा बदलती है। तो इसका राइट आंसर रहेगा, जब ब्रेक लगाया जाता है तो गतिज ऊर्जा हमेशा उस ऊर्जा में परिवर्तित होती है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइड्रोलिक ब्रेक में किस फ्लूइड का उपयोग होता है? तो बताइए इसका राइट आंसर क्या रहेगा। तो इसका राइट आंसर रहेगा हाइड्रोलिक ब्रेक में ब्रेक फ्लूइड का उपयोग होता है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्लच प्लेट के दोनों तरफ किस पदार्थ की लाइनिंग बनी होती है? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो सकता है। तो इसका राइट आंसर रहेगा क्लच प्लेट के दोनों तरफ कार्के की लाइनिंग बनी होती है, चमड़े की लाइनिंग बनी होती है और फैब्रिक एस्बेस्टास की लाइनिंग भी बनी होती है। तो इसका राइट आंसर रहेगा उपरोक्त सभी, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पदार्थों के विद्युत चुंबकीय क्लच के फ्लाईव्हील पर क्या बना रहता है? बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा। तो इसका राइट आंसर रहेगा पदार्थों के विद्युत चुंबकीय क्लच के फ्लाईव्हील पर तांबे की तार की वाइंडिंग रहती है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निर्वात क्लच में किसका उपयोग किया जाता है? बताइए इसका राइट आंसर क्या रहेगा। तो इसका राइट आंसर रहेगा निर्वात क्लच में किसका उपयोग किया जाता है? इंजन मैनिफोल्ड के निर्वात का उपयोग किया जाता है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टेलीस्कोपिक सस्पेंशन में पिस्टन में कितने बल्ब होते हैं? आपको बताना है कि टेलीस्कोपिक सस्पेंशन में पिस्टन में कितने बल्ब होते हैं। तो इसका राइट आंसर रहेगा 2 बल्ब होते हैं। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहेगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप सब लोग इसे नोट कर लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, आप बारिश में वाहन चला रहे हैं और आपको आगे के वाहन से पर्याप्त दूरी क्यों बनाए रखनी चाहिए? तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। तो इसका राइट आंसर रहेगा अचानक रुक जाने की स्थिति पे हमें दूरी बनाए रखनी चाहिए। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रात्रि में वाहन साइड में खड़ा करना हो तो आपको क्या करना चाहिए? बताइए इसका राइट आंसर रहेगा। तो इसका राइट आंसर रहेगा रात्रि में यदि वाहन को खड़ा करना हो तो आपको क्या करना चाहिए, पार्किंग लाइट को चालू कर लेनी चाहिए। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन पे पूछा गया है कि यह चिन्ह क्या प्रदर्शित करता है। तो इसके आंसर को आप सभी लोग स्वयं बताएं। तो आप सभी लोग जानते होंगे कि यह चिन्ह प्रदर्शित करता है कि आगे स्कूल है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन पे पूछा गया है कि यह चिन्ह क्या प्रदर्शित करता है।
तो इसका राइट आंसर रहेगा यू टर्न लेना मना है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। आई रिपीट, यह चिन्ह क्या प्रदर्शित करता है? वापस मुड़ना मना है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन पे पूछा गया है कि यह चिन्ह क्या प्रदर्शित करता है? तो इसका राइट आंसर रहेगा दोनों दिशाओं से आने वाली गाड़ियों को खड़ी करने की जगह। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन पे पूछा गया है कि गोल्डन क्वाड्रिलेटरल प्रोजेक्ट भारत के कितने शहरों के लिए है? तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। यदि मैं आपसे पूछ लूँ कि स्वर्णिम चतुर्भुज योजना भारत के कितने शहरों के लिए है, तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? चार शहरों के लिए है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस प्रकार के सस्पेंशन में इंजन के लिए सबसे ज़्यादा जगह मिलती है? तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसका राइट आंसर रहेगा मेक फर्स्ट सस्पेंशन में इंजन के लिए सबसे ज़्यादा जगह मिलती है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब गाड़ी मुड़ती है तो उसका गुरुत्व केंद्र कहाँ होता है? बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसका राइट आंसर रहेगा जब गाड़ी मुड़ती है तो उसका गुरुत्व केंद्र जो है तो गाड़ी के पीछे रहता है। ठीक है, कहाँ रहता है? गाड़ी के पीछे रहता है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि डीजल इंजन में पेट्रोल का उपयोग किया जाता है तो क्या होगा? बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। इस क्वेश्चन को मैंने आपके साथ discuss किया हुआ है, सो आई होप आप सभी लोग इस क्वेश्चन के आंसर को सही देंगे। तो इसका राइट आंसर रहेगा डीजल इंजन में यदि पेट्रोल का उपयोग किया जाता है तो नॉकिंग बहुत अधिक होगी। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर रहेगा। दोस्तों इसके पहले मैंने एलिमेंट्री नॉलेज के लगभग 200 क्वेश्चन की वीडियो चैनल पे अपलोड कर दी है। यदि आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो प्लीज़ आप उस वीडियो को भी देखिए। यहाँ पे एक आई टैप आ रहा होगा, आप वहाँ पे क्लिक करके देख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पिस्टन में प्रयुक्त सबसे निचली रिंग को क्या कहते हैं? बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा। तो मैंने आपको बताया था पिस्टन के ऊपरी रिंग को क्या कहते हैं? ऑयल रिंग कहते हैं, और निचले रिंग को क्या कहते हैं? कंप्रेशन रिंग कहते हैं। तो इसमें क्या बोला है, पिस्टन में प्रयुक्त सबसे निचले रिंग को क्या कहते हैं? तो इसका राइट आंसर रहेगा कंप्रेशन रिंग कहते हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर रहेगा। ठीक है, यदि यहाँ पे पूछ लेता सबसे ऊपरी रिंग को क्या कहते हैं तो इसका राइट आंसर रहता ऑयल रिंग कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन पे पूछा गया है कि हाल ही में किसे ब्रिटेन का वातियन शिखर सम्मान मिला है? तो बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा। तो इसका राइट आंसर रहेगा ब्रिटेन का वातियन शिखर सम्मान मिला है रमेश पोखरियाल को। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य की सरकार ने हाल ही में जीवन शक्ति योजना नामक योजना लॉन्च की है? तो बताइए इसका राइट आंसर क्या रहेगा? तो इसका राइट आंसर रहेगा मध्य प्रदेश राज्य की सरकार ने हाल ही में जीवन शक्ति योजना लॉन्च की है। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने वर्ष 2020 का बुकर पुरस्कार जीता है? बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसका राइट आंसर रहेगा Douglas Stuart. Option number D इसका राइट आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन पे पूछा गया है कि हाल ही में किसने अंतर्राष्ट्रीय बाल शांति पुरस्कार 2020 जीता है? तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन को मैंने आपके साथ discuss किया हुआ है। तो इसका राइट आंसर रहेगा हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय बाल शांति पुरस्कार जीता है Saadat Rahman. Option number D इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस स्थान पर एक्सटर्नल कंबशन इंजन में ईंधन जलता है? तो बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा। तो इसका राइट आंसर रहेगा कंबशन चैम्बर के अंदर जलता है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहेगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि भारत के पड़ोसी देश भूटान में किस प्रकार की सरकार है? तो बताइए इसका राइट आंसर क्या रहेगा। तो इसका राइट आंसर रहेगा भारत के पड़ोसी देश भूटान में जो है तो संवैधानिक राजशाही सरकार है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑस्कर पुरस्कार किसके क्षेत्र के लिए दिया जाता है? तो बताइए इसका राइट आंसर क्या रहेगा। तो इसका राइट आंसर रहेगा ऑस्कर पुरस्कार जो होता है तो किसके लिए दिया जाता है? सिनेमा के लिए दिया जाता है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेशम के कीड़े किन पर पलते हैं? आपको बताना है कि रेशम के कीड़े किन पर पलते हैं। तो इसका राइट आंसर रहेगा रेशम के जो कीड़े होते हैं मलबरी के पत्ते पर पलते हैं। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शांति निकेतन का निर्माण किसने किया था? आपको बताना है कि शांति निकेतन का निर्माण किसने किया था। तो आप सभी लोग जानते होंगे कि शांति निकेतन का निर्माण जो है तो रविंद्रनाथ टैगोर जी ने किया था। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, PDF का पूर्ण रूप क्या है, यानी कि PDF का फुल फॉर्म क्या होता है? तो बताइए इसका राइट आंसर क्या रहेगा। तो आप सभी लोग जानते होंगे कि PDF का फुल फॉर्म होता है portable document file. Option number B इसका राइट आंसर रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मायोपिया आंखों का दोष है जिसे कहा जाता है। आपको बताना है कि मायोपिया जो है आंखों का दोष है जिसे क्या कहते हैं। तो इसका राइट आंसर रहेगा निकट दृष्टि दोष भी कहते हैं। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कर्नाटक स्थित जोग जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? तो बताइए इसका राइट आंसर क्या रहेगा? तो इसका राइट आंसर रहेगा कर्नाटक स्थित जोग जलप्रपात जो है तो शरावती नदी पर स्थित है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर रहेगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप सभी लोग इसे नोट कर लीजिएगा। दोस्तों यह वीडियो मैंने आपके लिए काफ़ी मेहनत से बनाई है, सो प्लीज़ आप सभी लोग से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें ताकि मुझे मोटिवेशन मिल सके और मैं आपके लिए ऐसी वीडियो प्रोवाइड करा सकूँ। दोस्तों मेरे इंस्टाग्राम, फेसबुक और टेलीग्राम ग्रुप का नाम है examrays, आप सभी लोग जाके इन्हें फॉलो कर लीजिए। यहाँ पर मैं रेगुलर क्विजेस कराता हूँ और PDF भी इन्हीं पर प्रोवाइड कराता हूँ जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। दोस्तों यूट्यूब पर मेरा सिर्फ एक ही चैनल है जिसका नाम है examrays.
दोस्तों मैंने NCL में कंडक्ट कराए जाने वाले सभी एग्जाम के लिए मैथ, हिंदी, इंग्लिश और मॉडल पेपर से रिलेटेड कई वीडियो को बनाया है। यदि आपने उन वीडियो को नहीं देखा है तो प्लीज़ आप उन वीडियो को भी देखें। ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। दोस्तों हमारी यह वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताएं। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि उनके प्रिपरेशन भी अच्छी हो सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए थैंक यू।